हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं अपने चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों यह चाइना सीआरटी टीवी किट है। दोस्तों यह लोकल किट है, इसको चाइना किट कहते हैं। इसमें जो सिस्टम आईसी है वह अट्ठासी पंचानवे लगा हुआ है और इसका अलॉट नंबर है सेवन डबल जी नाइन, यही दोस्तों इसका अलॉट नंबर है। और इसमें दस दस ए या चालीस चौदह के या दोनों में से कोई दोस्तों ई एस टी रहता है। तो दोस्तों यह किट पूरी तरह ठीक है। तो हम इस किट में आपको दोस्तों बताएंगे जो हमारा पावर सप्लाई का आउटपुट सेक्शन होता है, सेकेंडरी सेक्शन, इसमें दोस्तों अगर वोल्टेज आपका हाई हो जाए तो कैसे इसको कंट्रोल करेंगे। जैसे 110 वोल्ट सप्लाई आ रहा है, उसका जगह पर 150 वोल्टेज आ जाए या 200 वोल्टेज आ जाए या 250 वोल्टेज बन जाए, तो आप दोस्तों उस वोल्टेज को कैसे कंट्रोल करेंगे, 110 वोल्ट कैसे बनाएंगे। और दोस्तों 110 वोल्ट अगर जब हाई हो जाएगा, 150 या 200 हो जाएगा, तो दोस्तों हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन का जो आउटपुट ट्रांजिस्टर है वह खराब हो जाएगा। ईएसटी ज़्यादा तेज़ी से बनने लगेगा, बहुत ज़्यादा बनेगा तो दोस्तों यह खराब हो जाएगा। और दोस्तों यह भी खराब हो जाएगा और वर्टिकल सेक्शन आईसी भी दोस्तों LA78040 यह भी दोस्तों खराब हो जाता है। जब सप्लाई दोस्तों ज़रूरत से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जब आने लगेगा तो दोस्तों यह तो खराब हो ही जाएगा, ठीक है। और दोस्तों इसका कंडेंसर भी दोस्तों क्या फिल्टर कैपेसिटर भी दोस्तों ब्लास्ट कर जाता है। अब जैसे ये, ये सैंतालीस एम एफ एक सौ साठ वोल्ट का कंडेंसर है, सैंतालीस एम एफ डी एक सौ साठ वोल्ट का कैपेसिटर है। अगर इस कैपेसिटर पर 200 वोल्टेज आ जाए तो दोस्तों बताइए यह खराब होगा कि नहीं। इसका कंट्रोल करने का पावर है 160 तक ले, अगर यहाँ 200 आ जाए तो दोस्तों ऑटोमेटिक है कि सारा सिस्टम इसका फेल कर जाएगा, जल जाएगा। तो उस स्थिति में दोस्तों कैसे हम इसको ठीक करेंगे। अगर मान लीजिए कि डेढ़ एक सौ दस वोल्ट के जगह पर 130 वोल्ट 125 वोल्ट भी ही बन रहा है, और दोस्तों उस स्थिति में जब 120 ये 25-30 वोल्ट बनेगा तो उस स्थिति में दोस्तों बराबर आपको हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर में शॉर्ट आएगा। बराबर दोस्तों आधा घंटा चलने पर यह दोस्तों जब 10 मिनट चलने पर हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर शॉर्ट कर जाता है। तो उस वोल्टेज को हम कैसे कंट्रोल करेंगे यही दोस्तों हम सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले दिखाते हैं किट उलट कर। और दोस्तों अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल कर लें। तो दोस्तों आप ध्यान से देखिए, ये 110 वोल्ट आउटपुट है, यहाँ पर 110 वोल्ट आउट मिलेगा। और दोस्तों यहाँ से यह होते हुए देखिए, यहाँ से यहाँ रेजिस्टेंस लगा हुआ है या जैक कहिए या फ्यूज का काम करता है, यह दोस्तों हॉरिजॉन्टल सेक्शन को सप्लाई दिया है, ठीक है। तो जब हाई बनेगा तो यह फिल्टर कैपेसिटर भी खराब हो जाएगा, यह दोस्तों रेजिस्टेंस भी खराब हो जाएगा, यह दोस्तों आउटपुट ट्रांजिस्टर भी शॉर्ट हो जाएगा, वर्टिकल आईसी भी दोस्तों शॉर्ट कर जाता है। तो कंट्रोल यह कैसे होता है वह दोस्तों आपको दिखाते हैं। तो देखिए 110 वोल्ट जो सप्लाई है यह जो सप्लाई बनता है तो यहाँ से देखिए दोस्तों ऐसे प्रिंट द्वारा होते हुए और ये सप्लाई हमारा यहाँ पर पहुँच रहा है 110 वोल्ट, ठीक है। और 110 वोल्ट के बाद देखिए दोस्तों आर पाँच सौ चौवन और आर पाँच सौ पचपन, यहाँ पर दो गो रेजिस्टेंस लगा हुआ है और इस रेजिस्टेंस का नंबर है दोस्तों इक्यावन किलो, यानी 51 के रेजिस्टेंस है। यह भी 51 के रेजिस्टेंस है और यह भी 51 के रेजिस्टेंस है। और यह दोस्तों यहाँ पर जो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं इसमें 431 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, कोई दोस्तों उसको आईसी भी कहता है। तो इसी ट्रांजिस्टर पर दोस्तों सप्लाई आता है। यहाँ जब इक्यावन किलो का रेजिस्टेंस लगा के यहाँ जब सप्लाई आता है, यहाँ 110 वोल्ट है, यहाँ दोस्तों आपको 60 वोल्ट के करीब सप्लाई मिलेगा। और फिर दोस्तों यहाँ के बाद जब यहाँ चेक कीजिएगा तो यहाँ दो से तीन वोल्ट के करीब आपको सप्लाई मिलेगा, यानी अढ़ाई वोल्ट भी दोस्तों आपको सप्लाई यहाँ पर मिल सकता है इस ट्रांजिस्टर के पिन पर, ठीक है। और इसका जो दूसरा जो पिन है बीच वाला ट्रांजिस्टर का दोस्तों बीच वाला नेगेटिव पिन है और साइड वाला पर दोस्तों ये देखिए ऑटो कपलर से कनेक्टेड रहता है। और यहाँ पर भी दोस्तों एक ट्रांजिस्टर लगे हुए रहता है सप्लाई को रेगुलेट करने के लिए। तो दोस्तों 110 वोल्ट में जो सप्लाई बन लगा हुआ है इक्यावन किलो, अगर इसका मान बढ़ जाए, ये इक्यावन किलो है, अगर आपका 70 किलो हो जाए या दोस्तों 60 किलो हो जाए तो दोस्तों 110 वोल्ट के जगह पर दोस्तों डेढ़ सौ, दो सौ वोल्ट दोस्तों ऑटोमेटिक यह बनने लगेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस रेजिस्टेंस को, इस रेजिस्टेंस को सबसे पहले आप दोनों को चेंज कीजिए। अगर इसको चेंज करने से भी दोस्तों सप्लाई हमारा 110 वोल्ट कंट्रोल नहीं हो रहा है तो देखिए दोस्तों ये हमारा ट्रांजिस्टर भी दोस्तों ख़राब होता है, ट्रांजिस्टर को भी चेंज कीजिए। और ये दोस्तों हमारा प्रीसेट लगा हुआ है, प्रीसेट जो वोल्टेज को कंट्रोल करता है, सबसे पहले यह भी दोस्तों आप चेंज कीजिए, क्योंकि यह भी ख़राब हो जाता है तो वोल्टेज कंट्रोल नहीं होता है। तो इसको भी दोस्तों आप चेंज कर सकते हैं। चेंज कर दीजिएगा तो दोस्तों आपका सप्लाई स्थिर हो जाएगा। इतने में दोस्तों यह प्रॉब्लम रहता है। और यहाँ पर दोस्तों रेजिस्टेंस या पीएफ और जेनर, जेनर भी दोस्तों किसी किसी सेट में लगा हुआ रहता है। और एक ट्रांजिस्टर हमारा यहाँ पर भी दोस्तों लगा हुआ रहता है, ऑटो कपलर से यह कनेक्ट रहता है। देखिए दोस्तों यह कनेक्टेड दिखा रहा है, ठीक है। और ऑटो कपलर भी दोस्तों जब आपका ख़राब हो जाएगा तो वोल्टेज दोस्तों हाई बनता है। तो यही सब इसमें दोस्तों प्रॉब्लम आता है हाई होने का, ठीक है। और जब यहाँ ऑटो कपलर भी ख़राब हो जाएगा तो सारे वोल्टेज आपके हाई हो जाएंगे। जो इसमें आउटपुट सप्लाई में जो यह 110 वोल्ट है, 27 वोल्ट है, ये हमारा 12 वोल्ट है या 17 वोल्ट है, यह सब वोल्टेज दोस्तों हाई हो जाएगा जब इधर से खराबी आ जाएगा तो। तो इधर से दोस्तों बेस बाइसिंग एसटीआर और ट्रांजिस्टर एसटीआर पावर सप्लाई के लिए जाता है और किसी में दोस्तों ट्रांजिस्टर पावर सप्लाई मिलेगा उस पर भी दोस्तों जाता है। तो दोस्तों अगर यहाँ पर बेस बाइसिंग हमारा हाई हो जाएगा तो आउटपुट सप्लाई भी दोस्तों हाई बनने लगेगा, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों आप ध्यान से इसको अच्छे ढंग से कंट्रोल कीजिए, चेक कीजिए और दोस्तों चेक करने के बाद इसको रिपेयर कीजिए।
जब हाई हो जाता है, किसी से नहीं बनता है, तो दोस्तों यहाँ पर जो है universal power supply magic kit लगा देते हैं, ठीक है। और मैजिक किट लगा के सेट चालू कर दिया जाता है और पार्टी को दे दिया जाता है। थोड़ा सा दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा और मेहनत कीजिएगा तो आपका प्रॉब्लम जो है दोस्तों ठीक हो जाएगा। चलिए दोस्तों आपको हम वोल्टेज चेक करके दिखा देते हैं कि यहाँ पर कितना वोल्टेज रहता है, यहाँ पर कितना आता है। ये सारे पॉइंट पर दोस्तों वोल्टेज एक बार आपको दिखा देते हैं। आप दोस्तों वोल्टेज को ध्यान से देख लीजिएगा और जब बना रहे हैं तो उस स्थिति में दोस्तों आप अच्छे ढंग से चेक कीजिएगा और कंट्रोल कर लीजिएगा, ठीक है। दोस्तों हम टीवी चालू कर दिए हैं, चलिए इसको ऑन कर लेते हैं। वोल्टमीटर को ऑन हो गया है, अब चलिए वोल्टेज चेक करेंगे। चलिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर देखिए हमारा 110 वोल्ट पहुँच रहा है। देखिए दोस्तों 115 वोल्ट आ रहा है, सही है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से इक्यावन किलो का रेजिस्टेंस लगा के यहाँ आया तो देखिए दोस्तों यहाँ पर उनसठ वोल्ट, और यहाँ से दोस्तों इक्यावन किलो का रेजिस्टेंस लगा तो फिर दोस्तों यह वोल्टेज यहाँ आ गया। तो यहाँ देखिए दोस्तों दो दशमलव तीन वोल्ट यानी तकरीबन अढ़ाई वोल्ट के करीब वोल्टेज होगा। चलिए देख लीजिए आप ध्यान से, देखिए दोस्तों है, और बीच यहाँ पर अढ़ाई वोल्ट और बीच वाले पिन पर दोस्तों देखते हैं यहाँ पर दशमलव तीन वोल्ट, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज देखते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा आठ दशमलव नब्बे वोल्ट दिखा रहा है। और यह वोल्टेज आता कहाँ से है वह दोस्तों देखिए, तो यहाँ पर दोस्तों देखिए दस वोल्ट आ रहा है और दस वोल्ट के बाद दोस्तों यहाँ पर आर पाँच सौ इक्यावन का रेजिस्टेंस लगाकर यह सप्लाई दोस्तों हमारा यहाँ पर पहुँच रहा है। तो ये जो है हमारा दस ग्यारह वोल्ट, यह वोल्टेज कैसे आता है तो यह देखिए दोस्तों इसका प्रिंट ऐसे पकड़िए और यह दो वोल्टेज हमारा यहाँ पर आ रहा है। और यहाँ से दोस्तों यहाँ आया तो दोस्तों यहाँ से यहाँ आर पाँच सौ छप्पन रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसका वैल्यू दोस्तों वो साइड होगा, हम आपको उधर से चेक करके भी दिखा देंगे किट उलट कर। और यह देखिए दोस्तों यह जो बारह वोल्ट सप्लाई निकल रहा है, ग्यारह बारह वोल्ट, यही सप्लाई दोस्तों हमारा यहाँ पर पहुँच रहा है। तो दोस्तों अगर यह सप्लाई हाई हो जाए या यह सप्लाई नहीं पहुँचे तो 431 ट्रांजिस्टर काम नहीं करेगा, और जब यह काम नहीं करेगा तो दोस्तों वोल्टेज कंट्रोल नहीं होगा और दोस्तों हमारा 110 वोल्ट ज़्यादा बनने लगेगा, ठीक है। तो इसी में दोस्तों प्रॉब्लम आता है। तो जब ज़्यादा बने तो ये प्रीसेट और ये ट्रांजिस्टर और ये दोनों रेजिस्टेंस चेक कीजिए। अगर यह सब चेक करने के बाद भी दोस्तों आपका वोल्टेज कंट्रोल नहीं हो रहा है तो ये ये वाला सप्लाई वाला ग्यारह बारह वोल्ट सप्लाई वाला आप रेजिस्टेंस को चेक कीजिए और ऑटो कपलर भी दोस्तों आप चेंज कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर तो देख लिए, और आउटर कपलर के आप प्राइमरी सेक्शन में चलते हैं, यहाँ दूसरे साइड में। तो यहाँ देखिए दोस्तों दशमलव तैंतीस वोल्ट। और उसके बाद दोस्तों दूसरा पिन पर देखते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों माइनस में सप्लाई है, यह नेगेटिव सप्लाई है। यह दोस्तों नेगेटिव सप्लाई यहाँ से यह कनेक्टेड रहता है। यही दोस्तों बेस बाइसिंग के लिए सप्लाई निकला है। यही सप्लाई दोस्तों हमारा यहाँ से यहाँ पहुँचा और इस ट्रांजिस्टर पर जो ट्रांजिस्टर बने हुए रहता है यहाँ सप्लाई पहुँचता है। तो दोस्तों इस किट में यहाँ पर ट्रांजिस्टर नहीं लगाया है, डायोड और रेजिस्टेंस लगाकर दोस्तों डायरेक्ट बना दिया है और बेस बाइसिंग सप्लाई दोस्तों दे दिया है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए अड़तीस जीरो सात दो गो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। ये यहाँ से दोस्तों पाँच वोल्ट और आठ वोल्ट सप्लाई आउट होता है। ये देखिए प्लस पाँच वोल्ट और नीचे से दोस्तों आठ वोल्ट सप्लाई आउट होता है। तो दोस्तों आईसी के लिए जाता है। तो आठ वोल्ट और पाँच वोल्ट पाँच वोल्ट रेगुलेटेड सर्किट के विषय में दोस्तों हम डिटेल रूप में एक वीडियो में बताए हैं। ई सेम यही किट पर दोस्तों वह वीडियो अगर आप देखिएगा तो इसी वीडियो के लास्ट में दोस्तों उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक को टच कर वह वीडियो देख लीजिएगा। ठीक है, अब चलिए किट को उलट के हम आपको सारा कंपोनेंट दिखाते हैं। ये है हमारा आर पाँच सौ चौवन, आर पाँच सौ पचपन, आर पाँच सौ छप्पन, ठीक है, और आर पाँच सौ इक्यावन। यह दोस्तों आप रेजिस्टेंस को ध्यानपूर्वक देखिएगा और कहाँ पर क्या लगा हुआ है यह भी दोस्तों आप देख लीजिए। तो दोस्तों देखिए, देखिए हमारा यही है दोस्तों आर पाँच सौ पचपन और आर पाँच सौ चौवन। यह दोस्तों इक्यावन किलो का रेजिस्टेंस है। अगर मान लीजिए कि सेम रेजिस्टेंस लगा रहे हैं दोस्तों, सब ठीक है, और सेम रेजिस्टेंस भी दोस्तों नया लगा रहे हैं, फिर भी वोल्टेज आपका कंट्रोल नहीं हो रहा है। इक्यावन किलो के जगह पर दोस्तों आप पैंतालीस किलो, चालीस किलो, उनचालीस किलो या सैंतालीस किलो का रेजिस्टेंस लगाकर देखिए दोस्तों, और लो करके यह दोस्तों वोल्टेज कंट्रोल हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों देखिए, और रेजिस्टेंस हम बताए थे आर पाँच सौ पचपन दोस्तों, यह रेजिस्टेंस यहाँ है, यह प्रीसेट है, यह चार सौ इकतीस ट्रांजिस्टर है, यह ऑटो कपलर है। और यहाँ पर दोस्तों एक ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर लगे हुए रहते हैं, दूसरा किट में भी दोस्तों यहाँ पर ट्रांजिस्टर लगे हुए रहते हैं, यहाँ पर दोस्तों नहीं है। यहाँ पर दोस्तों देखिए डायोड लगा दिया है, ये डायोड दिखाते हैं, ये देखिए दोस्तों डायोड लगा दिया है। यहाँ पर दोस्तों ट्रांजिस्टर लगता है, देखिए ट्रांजिस्टर का सिंबल यहाँ पर बना हुआ है। और यह दोस्तों हमारा रेजिस्टेंस लगाकर दोस्तों काम ले लिया है, शॉर्टकट में दोस्तों यह इसको बना दिया है। और इस रेजिस्टेंस का नंबर भी दोस्तों आपको बताते हैं कि इस आर पाँच सौ पचपन का नंबर कितना है। और एक रेजिस्टेंस दोस्तों हमारा यहाँ पर है आर पाँच सौ इक्यावन। यह दोस्तों रेजिस्टेंस कितने का है वह दोस्तों आपको बताते हैं। इस रेजिस्टेंस का कलर वैल्यू नहीं दिख रहा है तो हम इससे देखेंगे दोस्तों। ये दोस्तों हमारा रेजिस्टेंस है 470 ओम्स का रेजिस्टेंस है ये वाला। अब दोस्तों कलर इसका साफ नज़र आ रहा है। यह रेजिस्टेंस छोटा वाला लगा हुआ था जिसके कारण दोस्तों हमारा नहीं समझ में आ रहा था, नहीं दिख रहा था। ठीक है, हमको दोस्तों दिख गया है यह। यह दोस्तों आर पाँच सौ इक्यावन रजिस्टेंस है और यह दोस्तों 470 ओम्स का रजिस्टेंस है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आर पाँच सौ पचपन, आर पाँच सौ पचपन भी दोस्तों 470 ओम्स का रजिस्टेंस है। इसके बाद दोस्तों आर पाँच सौ छप्पन, यह भी दोस्तों हमारा 470 ओम्स का रजिस्टेंस है, ठीक है। और यह प्रीसेट दोस्तों 202, यह प्रीसेट दोस्तों 202 नंबर का रजिस्टेंस है। तो दोस्तों आपको हम अच्छी तरह डिटेल रूप में ये हम बता दिए हैं कि वोल्टेज हाई क्यों होता है और कैसे इसको कंट्रोल करेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो बाईं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटे बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल कीजिए। और दोस्तों अगर कोई सवाल हो तो कमेंट दोस्तों ज़रूर कीजिए, हम आपको उस कमेंट का जवाब देने का प्रयास करेंगे और शेयर भी दोस्तों ज़रूर कीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए।